बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I am Mohammad Fawad Malik. और स्टूडेंट्स आज हमने जो आर्टिकल करना है उसका नाम है Reversible and Irreversible Processes। तो आइए देखते हैं। स्टूडेंट, Reversible Processes और Irreversible Processes को समझने से पहले हम देखते हैं कि ये Cyclic process क्या चीज़ होती है। स्टूडेंट्स के लिए इमेजिन करें कि हमारे पास एक सिस्टम है जिसमें हमने एक गैस को एनक्लोज किया हुआ है और मूवेबल पिस्टन है। हम इस सिस्टम के ऊपर जो भी प्रोसेसेस अप्लाई करेंगे वो साथ इसके मौजूद पीवी डायग्राम में ग्राफिकली रिप्रेजेंट होते जाएंगे। ठीक है, फर्ज कर लें कि इस वक्त सिस्टम में प्रेशर और वॉल्यूम की वैल्यू P1 और V1 है, जो कि हमें ग्राफ के ऊपर पॉइंट ए की फॉर्म में नजर आ रही है। स्टूडेंट, सबसे पहले हमने इस प्रोसेस में प्रेशर को कांस्टेंट रखते हुए सिस्टम को एक्सपेंड करवाना है, तो जो प्रोसेस बन जाएगा that is known as isobaric process, जिसमें प्रेशर की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी और हमने सिस्टम को चूंकि एक्सपेंड करवाना है इस वजह से ये बन जाएगा आइसोबैरिक एक्सपेंशन प्रोसेस। अब सिस्टम को कांस्टेंट प्रेशर पे एक्सपेंड करवाने के लिए हमें सिस्टम को एक्सटर्नली हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी। फर्ज कर लें कि Q1 is the amount of heat which is added to the system during this process, और इस वजह से सिस्टम जब एक्सपेंड करता है तो वो अपने सराउंडिंग के ऊपर W1 work करेगा। इस सारे प्रोसेस को अगर हम ग्राफ के ऊपर देखें तो हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन बनती है from point A to point B, which is representing isobaric expansion process. Q1 heat system में ऐड की गई थी और W1 would be the work जो कि सिस्टम ने सराउंडिंग पे किया था ड्यूरिंग द एक्सपेंशन। अब स्टूडेंट, इसके बाद आपने कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस में सिस्टम के प्रेशर को P1 से डिक्रीज करके P2 तक लेके आना है। ये प्रोसेस आइसोकोरिक प्रोसेस बन जाएगा। अब जब सिस्टम को आप कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर प्रेशर डिक्रीज करते हैं तो इस सिचुएशन में हमें सिस्टम से Q2 heat जो है उसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, जिसकी वजह से प्रेशर की वैल्यू P1 से डिक्रीज होके P2 तक चली जाएगी और ये प्रोसेस ग्राफ पे हमें B से C लाइन की फॉर्म में नजर आ रहा है। अब स्टूडेंट, हमने सिस्टम को कांस्टेंट प्रेशर पे कंप्रेस करना है तो रिजल्टिंग प्रोसेस आइसोबैरिक कंप्रेशन बन जाएगा।
जिसकी वजह से सिस्टम को चूंकि हम कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर कंप्रेस कर रहे हैं तो इस वजह से सिस्टम में से Q3 हीट को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा और यहां पे सराउंडिंग सिस्टम के ऊपर जो वर्क करती है उसको हम नाम दे देते हैं W2। और अगर आप इसी प्रोसेस को ग्राफ के ऊपर देखें तो ग्राफ पे ये हमें लाइन C से D की फॉर्म में नजर आ रही है। अब स्टूडेंट, हमने फाइनली आइसोकोरिक प्रोसेस में सिस्टम के प्रेशर को P2 से इंक्रीज करके P1 तक लेके जाना है, जो कि हमारी initial state of the system भी है। इसके लिए हम क्या करेंगे, कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर सिस्टम को हम Q4 हीट प्रोवाइड करेंगे, जिसकी वजह से उसका प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा और तब तक हमने प्रेशर को इंक्रीज करते जाना है जब तक P2 की वैल्यू P1 के इक्वल नहीं आ जाती। तो इस तरह से जहां से हमने प्रोसेस को स्टार्ट किया था, हम डिफरेंट प्रोसेसेस से मूव करते हुए दोबारा हम उसी पॉइंट ए पे, जिसको initial state of the system कहते हैं, उस तक आ जाते हैं। अब स्टूडेंट, इसमें यह बात याद रखिए कि ए से बी वाला ग्राफ और सी से डी वाला ग्राफ, ये दोनों प्रोसेसेस एक दूसरे के इनवर्स हैं, यानी कि ए से बी तक मूव करते हुए सिस्टम में जितनी हीट हमने प्रोवाइड की थी और सिस्टम ने जितना वर्क किया था वो सी से डी वाले कर्व में मौजूद हीट एक्सट्रैक्टेड यानी Q3 के इक्वल होगा। इसका मतलब ये हो गया कि थर्मल और मैकेनिकल चेंजेस सेम रहती हैं। हम इसको इस तरह से डिस्क्राइब कर सकते हैं कि एक ऐसा प्रोसेस जिसमें डिफरेंट प्रोसेसेस से होते हुए आप initial state of the system पे वापस आ जाएं, इसको Cyclic process कहा जाता है। तो आइए इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। कहता है कि a succession of events which brings the system back to its initial state is called cyclic process। ठीक है, नंबर ऑफ इवेंट्स जो के सिस्टम को दोबारा उसकी इनिशियल पोजीशन पे ले आए, इनिशियल स्टेट पे ले आए, इसको हम क्या नाम देते हैं, Cyclic process का नाम देते हैं। अब स्टूडेंट हम चलते हैं कि ये Reversible process क्या होता है। Reversible process को डिफाइन किया जाता है A reversible process is the one which can be retraced to its initial state without leaving any change in the surrounding. Reversible process एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसको आप उसकी इनिशियल स्टेट पे दोबारा ला सकते हैं और साथ उसकी कंडीशन ये है कि सराउंडिंग में भी किसी किस्म की चेंजिंग नहीं होगी। अब स्टूडेंट इसकी हम एक एग्जांपल लेते हैं। फर्ज कर लें कि हमारे पास एक गैस है जिसको आपने एक वेसल में क्लोज किया हुआ है। हम चाहते हैं कि इसकी स्टेट चेंज करके लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया जाए और प्रोसेस को हम नाम देते हैं लिक्विफैक्शन। अब स्टूडेंट हमें यह बात पता है कि गैस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से बहुत ज्यादा दूर होते हैं। अगर आप इस गैशियस सिस्टम को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो गैस मॉलिक्यूल्स को एक दूसरे के करीब लाना होगा और गैस मॉलिक्यूल्स की रैंडम मोशन को डिक्रीज करना होगा। अब गैस मॉलिक्यूल्स की रैंडम मोशन को डिक्रीज करने के लिए हम सिस्टम के टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं by extracting the heat Q from the system, और सिस्टम में मॉलिक्यूल्स को एक दूसरे के करीब लाने के लिए हम प्रेशर की वैल्यू को इंक्रीज करते हैं। तो यहां से हमें यह पता चलता है कि जब भी आप एक गैशियस सिस्टम को लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हमें हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर में सिस्टम को प्रोसीड करवाना पड़ेगा, जिसकी वजह से मॉलिक्यूल्स की रैंडमनेस कम होती है और मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और उनके दरमियान में बाइंडिंग फोर्सेस जनरेट होती हैं और हमारा सिस्टम गैशियस स्टेट से लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आप इस प्रोसेस को बहुत स्लोली डन करते हैं तो इस प्रोसेस को हम Reversible process कंसीडर कर सकते हैं। इसी तरीके से एक और प्रैक्टिकल एग्जांपल है कि आपके पास एक लिक्विड सिस्टम है जिसको आपने वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो जब हमने गैशियस स्टेट से लिक्विड स्टेट में सिस्टम को कन्वर्ट किया था तो हमने हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर की कंडीशन यूज की थी। अब अगर हम सिस्टम को लिक्विड से गैशियस स्टेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो अब हमें कंडीशन को भी रिवर्स करना पड़ेगा, जिसमें प्रेशर की वैल्यू लो हो जाएगी और टेम्परेचर की वैल्यू हाई हो जाएगी। इस तरह से होता यह है कि मॉलिक्यूल्स की रैंडमनेस इंक्रीज करती है और प्रेशर डिक्रीज होने की वजह से उनके दरमियान जो बाइंडिंग फोर्सेस होती हैं, एक वक्त ऐसा आता है कि वो ब्रेक हो जाती हैं और लिक्विड जो है वो अपनी स्टेट को चेंज करके वेपर्स की फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है।
तो इन दो प्रोसेसेस को हम कंसीडर कर सकते हैं कि ये दोनों Reversible processes हैं। ऑल्दो जितने भी प्रोसेस डेली लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं वो सारे के सारे Irreversible होते हैं, क्योंकि जब भी आप हीट को मैकेनिकल एनर्जी में या किसी और फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं तो कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ हीट ऐसी होती है जो कि सराउंडिंग में ज़ाया हो जाती है, जिसको हम रोक नहीं सकते। इस वजह से तमाम एक्चुअल प्रोसेसेस जो है वो Irreversible होते हैं। आइए स्टूडेंट्स, अब हम Irreversible की डेफिनेशन लिखते हैं। Irreversible process कहता है कि the process which cannot be retraced in backward direction by reversing the controlling factors is called irreversible process. इस प्रोसेस में हमेशा सिस्टम से हीट सराउंडिंग के अंदर जाया हो जाती है, ठीक है। इसकी सिंपलेस्ट एग्जांपल केमिकल एक्सप्लोजन होती है, जिसमें प्रोसेस इतनी तेजी से वर्क करता है कि हम उसको कंट्रोलिंग फैक्टर रिवर्स करके भी बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव नहीं करवा सकते। आइए अब हम नेक्स्ट इसके आर्टिकल देखते हैं, that is heat engine. Heat engine, what is heat engine? Heat engine क्या चीज होती है? कहता है कि इट कन्वर्ट्स हीट और थर्मल एनर्जी इनटू मैकेनिकल वर्क।
एक ऐसा डिवाइस जो कि हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में या मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करता है, उसको हम क्या नाम देते हैं? Heat Engine का नाम देते हैं। अब इसका आइडिया किस तरह से हमारे जहन में आया, तो उसके लिए स्टूडेंट्स हमें ये बात पता है कि अगर एक वेसल में आप वाटर को बॉयल करते हैं जिसका लिड क्लोज्ड है, वाटर जब स्टीम में कन्वर्ट होता है तो वो लिड को ऊपर की तरफ उठाता है और ये बात जाहिर करता है कि steam has ability to do work. और यही आइडिया फर्स्ट स्टीम इंजन बनाने में यूज किया गया था, जिसको आपकी बुक की साइड इंफॉर्मेशन में दिखाया गया है। अब स्टूडेंट स्टीम इंजन किस तरह से वर्क करता है तो उसके लिए देखिए, पहले हम इसके पार्ट्स डिस्क्राइब करते हैं, उसके बाद फिर इसकी वर्किंग को एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास इसमें एक बॉयलर होता है जिसको हीट प्रोवाइड की जाती है और उसमें मौजूद वाटर स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। ठीक है, ये स्टीम फिर आगे एक हॉलो ट्यूब को ट्रांसफर कर दी जाती है जिसको हम सिलेंडर का नाम देते हैं। सिलेंडर में एक पिस्टन मौजूद होता है जो कि टाइटली पैक होता है ताकि स्टीम वहां से बाहर ना निकल सके। पिस्टन के साथ एक रॉड अटैच होती है जिसको हम पिस्टन रॉड कहते हैं, जो कि आगे एक और रॉड के साथ अटैच होती है जिसको हम ड्राइविंग रॉड कहते हैं। ड्राइविंग रॉड एक व्हील के साथ कनेक्टेड होती है जिसको हम फ्लाई व्हील कहते हैं, जो कि रोटेट करता है और मैकेनिकल एनर्जी हमें मिलना शुरू हो जाती है। अब स्टूडेंट ये वर्क किस तरह से करता है कि बॉयलर में हम वाटर को बॉयल करके स्टीम में कन्वर्ट करते हैं और वो स्टीम सिलेंडर में आ जाती है। अब स्टीम चूंकि एक्सपेंड कर रही होती है तो उसकी एक्सपेंशन की वजह से वो पिस्टन के ऊपर एक प्रेशर अप्लाई करती है, जिसकी वजह से पिस्टन सिलेंडर में back and forth motion perform करना शुरू कर देता है और रिजल्टिंग उसके साथ अटैच्ड पिस्टन रॉड भी बैक एंड फोर्थ मूव करती है और इस तरह से ये एनर्जी ट्रांसफर कर दी जाती है टू द ड्राइविंग रॉड, और ड्राइविंग रॉड चूंकि फ्लाई व्हील से अटैच होती है तो जिसकी वजह से फ्लाई व्हील रोटेट करना शुरू कर देता है और इस तरह से स्टीम इंजन हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि Heat Engine के एसेंशियल पार्ट्स कौन-कौन से हैं। Parts of heat engine. Student अभी जो हमने स्टीम इंजन की एग्जांपल देखी है उसमें हमारे पास सबसे पहले एक अदद सोर्स होना चाहिए जिससे हम Q1 हीट को T1 टेम्परेचर के ऊपर एब्जॉर्ब करेंगे। अब ये हीट वर्किंग सब्सटेंस को ट्रांसफर कर दी जाती है।
वर्किंग सब्सटेंस क्या चीज होती है? ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि सोर्स से हीट को एब्जॉर्ब करता है और उसके कुछ एनर्जी का वर्क करता है, जिसको हम मैकेनिकल एनर्जी भी कहते हैं, और बाकी की जो हीट होती है उसको हम Q2 से रिप्रेजेंट कर देते हैं, उसको एक्सपेल कर देता है टू द सिंक, जिसका टेम्परेचर T2 होता है। और कंडीशन आपने याद रखनी है कि T1 is always greater than T2। तो these are three essential components of a heat engine, या हम कह सकते हैं कि ये वो तीन नेसेसरी कंपोनेंट्स हैं जिसकी वजह से आप हीट को वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर इसमें से कोई से दो या कोई एक कंपोनेंट भी मिसिंग है तो कभी भी आप हीट को वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते। अब स्टूडेंट्स, ये जो सोर्स होता है ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है और नॉर्मली हम एनर्जी हासिल करते हैं बर्निंग ऑफ फ्यूल से। अब फ्यूल किसी भी किस्म का हम यूज कर सकते हैं, वो पेट्रोल हो सकता है, डीजल हो सकता है, कोल हो सकता है, ठीक है। तो यहां से हमें एनर्जी हासिल होती है, वो एनर्जी सिस्टम में आ जाती है, सिस्टम उसको वर्क में कन्वर्ट करके रेस्ट हीट जो है वो एक्सपेल कर देता है सिंक को। अब यहां पे सिंक जो है दैट इज आवर एटमॉस्फेयर। ऐसा भी नहीं हो सकता कि हमारे पास सोर्स ना हो और आप एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट कर दें और वो एटमॉस्फेयर को भी एक्सपेल कर रहा हो। ऐसा भी नहीं हो सकता कि हमारे पास सोर्स और सिंक मौजूद हैं, वर्किंग सब्सटेंस नहीं है और तब भी हम हीट को वर्क में कन्वर्ट कर रहे हैं। और ऐसा भी नहीं हो सकता कि हमारे पास सोर्स भी है, वर्किंग सब्सटेंस भी है और हम हीट को वर्क में कन्वर्ट कर रहे हैं without sending heat into the atmosphere. तो सिंपल ये याद रखना है आप लोगों ने कि जब भी ये तीन चीजें हमारे पास मौजूद होंगी तब ही, सिर्फ तब ही आप हीट को वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं। स्टूडेंट, ये है हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा। इजाजत चाहते हैं, अल्लाह हाफिज।